shiva कौन है? shiva है आपकी परम चेतना। कहाँ पर है? sahasrara में, आपके सातवें चक्र में। shakti क्या है? shakti है कुंडलनी। कहाँ पर है? यह आपके muladhara चक्र में है। बहुत से लोगों को आजकल किताबों का ज्ञान बड़ा प्रिय होता है। जल्दी मिल जाती ना, पचास रुपए में किताब खरीदो, सारा ज्ञान पचास रुपए में आ जाता है। पॉकेट बुक्स निकलती, कुंडलनी जगाओ, पॉकेट बुक में आ जाती, चालीस पेज पचास पेज की। एक बात याद रहे, अगर चालीस पचास रुपए दे करके तुम सोचते हो कि तुम्हें ज्ञान उपलब्ध हो जाएगा तो ज्ञान इतना सस्ता नहीं होता। पुरुषों और स्त्रियों के शरीर की अगर मैं बात करूँ तो उसका जो स्थान है हम, वह तो सूक्ष्म है। आपका स्पाइनल कॉलम जो है, जो आपकी रीढ़ की हड्डी है, स्पाइनल कॉलम, इसके अंतर में स्पाइनल कॉर्ड होती है। इस स्पाइनल कॉर्ड में भी कुंडलनी नहीं होती है, ये उसका बाहरी स्थान है। कुंडलनी सूक्ष्म है और वह सूक्ष्मता से आपके सूक्ष्म शरीर में ही होती है। हमारे तीन शरीर हैं, स्थूल, सूक्ष्म, कारण, physical, astral and causal body. We have three bodies. पर इस भौतिक शरीर में अगर कुंडलनी का जो स्थान है, अगर वो कहा जाए तो वो है muladhara चक्र में। और यह muladhara चक्र क्या है और कहां पर है? Muladhara chakra in men, it is in between the anal and the scrotum, that is in the perineum area. उस पेरिनियम एरिया को हम उसका बाहरी स्थान कह सकते हैं। ऐसे आंख से देखने से कुछ नहीं मिलने वाला, चीर फाड़ कर दो, पोस्टमार्टम कर दो तो भी कुछ नहीं दिखने वाला। It is in the perineum. In women it is in the cervix. Cervix क्या है? योनि से गर्भाशय तक जो मार्ग है, एक छोटी सी कैनाल है, it is in that region, उसी एरिया में है muladhara चक्र।
मूल, द बेजल रूट चक्र, इसका तत्व पृथ्वी है। और इस muladhara चक्र को जगाने के लिए लम मंत्र का उपयोग किया जाता है। कैसे करते हैं वो मैं अभी नहीं बता रही हूँ, सिर्फ उसका एक प्रोफाइल बता रही हूँ आपको। दूसरा चक्र हमारा है स्वादिष्टान। स्वादिष्टान का तत्व है जल। ये कहाँ पर है? ये हमारे कॉसिक्स रीजन में। ये हुआ अब base ऑफ द स्पाइन। तो स्वादिष्टान के स्थान को लोग muladhara चक्र का स्थान बता देते हैं। स्वादिष्टान चक्र आपके जितने जीवन को रक्षक करने के लिए इंस्टिंक्ट्स हैं, सेक्स के इंस्टिंक्ट्स हैं, ये सारे यहीं से कंट्रोल होते हैं। और इसका तत्व है जल, और इसको जागृत करने के लिए वम मंत्र का उपयोग किया जाता है। तीसरा चक्र है मणिपुर, सोलर प्लेक्सस। कहाँ है? हम ये कह सकते हैं जहाँ आपकी नाभि है, नाभि के ठीक पीछे जो स्पाइनल कॉर्ड आपकी जा रही है, इसी में सूक्ष्मता से यह चक्र plexus, energy plexus, nerve plexus मौजूद है। और जैसा शब्द से पता लग रहा है, मणि, मणि माने डायमंड्स, जूल्स। सोलर प्लेक्सस माने आपका ये जो स्थान है, इसका प्रभाव आपके पूरे पाचन तंत्र पर है। एलिमिनेशन muladhara से है, सेक्स से रिलेटेड लाइफ सपोर्ट, इंस्टिंक्टिव, ये सब स्वादिष्टान से। और मणिपुर जो है, इसको हम कहते हैं ये हमारे अग्नि का तत्व का स्थान है और इसको जागृत करने के लिए रम मंत्र का उपयोग होता है। चौथा हमारा चक्र है anahata. इसको हम कार्डियक प्लेक्सस भी कहते हैं। कार्डियक प्लेक्सस, अब कई लोग सोचते हैं दिल में ही है चक्र, दिल में नहीं है। कार्डियक प्लेक्सस है कहाँ? फिर वही in your spinal cord, closer और little behind the heart we can say. इसको जागृत करने के लिए मंत्र है हम, और इसका जो तत्व है वो है वायु। आपके शरीर का जितना ये पंच प्रकार की वायु है उसका कंट्रोलर यहीं से है। पांचवा चक्र है vishuddhi. vishuddhi चक्र कहाँ है? आपके कंठ में। कंठ मतलब ये नहीं कि आगे यहाँ पर स्पाइन कॉर्ड का जो ये पॉइंट है, थ्रोट का ये जो आपका ये जो स्थान है, और ये हमारे स्पेस माने आकाश तत्व का ये मूल स्थान होता है। और यहाँ जागृति करने के लिए जिस मंत्र का उपयोग होता है वो है हम।
छठा चक्र है आज्ञा। कहाँ होता आज्ञा? अक्सर लोग उंगली ना यहाँ लगाते, ये आज्ञा। ये आज्ञा चक्र नहीं है। आज्ञा चक्र फिर आपके स्पाइनल कॉर्ड के टॉप पर होता है, जहाँ स्पाइन का ये जो सिरा है जो आपके खोपड़ी के अंदर आता है, उस सिरे के ऊपर यह आज्ञा चक्र है। लेकिन भौतिक रूप से हम इस स्थान को आज्ञा चक्र का हम आउटर स्पेस कह सकते हैं, पर चक्र यहाँ पर नहीं है। आज्ञा चक्र के इस स्थान को थोड़ा और अगर हम समझना चाहें तो स्पाइन के एंड के पास ही जो आपका पिट्यूटरी सेंटर है, पिट्यूटरी को ही हम आपका आज्ञा चक्र कह सकते हैं। और इसके लिए मंत्र है ओम। इसलिए ओम का उच्चारण करने से आपका सीधा प्रभाव आपके पिट्यूटरी पर जा रहा है। इसलिए यदा कदा आपको बैठकर एकांत में रीढ़ की हड्डी सीधी करके ओम का उच्च स्वर, लाउडर, सॉफ्टर, जेंटलर और hum the Om, because it is going to have a great great effect on your pituitary. सातवां चक्र है sahasrara. एक हजार कमल के पत्तियों को के साथ बना हुआ फूल जैसे हो। कुछ एक लोगों ने आज्ञा चक्र और sahasrara के मध्य में भी एक चक्र और कहा है, जिसको कहा गया है बिंदु चक्र। बिंदु का स्थान क्या है? जहाँ आपने देखा ब्राह्मण शिखा रखते हैं, चोटी रखते हैं, इस स्थान को बिंदु चक्र। और अगर यह बिंदु चक्र किसी का जागृत हो तो उसके मुख में अमृत से भी ज्यादा मीठा रस टपकता, और जिसके ये रस टपकने लग जाए उस आदमी को ना फिर भोजन चाहिए ना फिर जल चाहिए, उसका टोटल सस्टेनेंस जो है वो मात्र इस अमृत से हो जाता है। उसको अन्न की जरूरत नहीं, जल की जरूरत नहीं, सांस लेने की भी जरूरत नहीं। उसके शरीर का रक्षण किसी और माध्यम से हो रहा है। वह बिंदु, आज्ञा और anahata, इन तीन के जो कार्य हैं उसका वो पूरा ज्ञान रखता है, और इसी के माध्यम से शरीर को जो कुछ भी आवश्यक है, पौष्टिकता जो कुछ आवश्यकता है अग्नि की, वायु की, वो इसी से पूरी कर लेता है। शक्ति कहाँ है? muladhara में। और चेतना कहाँ है? sahasrara में। मेरे पीछे जो आप चित्र देख रहे हैं, अर्धनारीश्वर, आधा हिस्सा स्त्री का है, आधा हिस्सा पुरुष का है, आधा हिस्सा शिव का है, आधा हिस्सा शक्ति का है, दुर्गा का है।
सिंबलिज्म है ये। The deeper meaning is that Shiva and Shakti both exist together in your body, but now they are separated. अभी वो अलग अलग हैं, अभी मिले नहीं हैं। शक्ति कैद है कहाँ? muladhara में। शिव कहाँ? sahasrara में।